So what's up guys, welcome back to my channel gaming with AR. तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को Car For Trade में tow truck ऑप्शन के बारे में बताने वाला हूं कि क्या ये आप लोगों को unlimited मिल सकते हैं या नहीं, और अपडेट के बाद इसमें प्राइस लिखे हुए आ रहे हैं तो आप लोग इसको किस तरीके से बाय कर सकते हैं। तो आप लोगों को इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना है। तो आप लोग किसी भी कार के करीब जाते हैं तो आप लोगों को टो वाला आइकन शो हो जाता है, तो आप लोगों को इस पर क्लिक कर लेना है। फिर आप लोगों को एग्री पर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर आप लोगों को पहले सिर्फ एक ही ऑप्शन शो होता था जो है प्लस थ्री एड्स। इससे ये होता था आप लोग एक ऐड देखते थे और आप लोगों को तीन दफ़ा tow truck ऑप्शन मिल जाते थे। लेकिन पिछली अपडेट में tow truck को थोड़ा अपडेट कर दिया गया था। उसके बाद आप लोगों को tow truck में plus fifty tow truck, plus one fifty tow truck, plus five hundred tow truck के ऑप्शन देखने को मिल जाते थे। लेकिन जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते थे तो ये बैक हो जाता था और कुछ भी शो नहीं होता था। लेकिन अपडेट के बाद आप लोगों को डॉलर के साथ कुछ नंबर्स देखने को मिल गए हैं, जैसे कि आप लोगों को 50 प्लस अगर tow truck चाहिए तो आप लोगों को उसको बाय करना पड़ेगा 99 सेंट में, और अगर प्लस 150 tow truck चाहिए तो आप लोगों को दो डॉलर उनचास सेंट में इसको बाय करना पड़ेगा। और अगर आप लोगों को प्लस 500 tow truck चाहिए तो आप लोगों को इसको पाँच डॉलर में बाय करना पड़ेगा। और आप लोगों को उसको रियल डॉलर से बाय करना पड़ेगा। कुछ लोगों को ये लग रहा है कि गेम के डॉलर से बाय हो जाएंगे, तो आप लोग गलत हैं, ये बिल्कुल रियल डॉलर से आप लोगों को उसको बाय करना पड़ेगा। लेकिन आप लोग बाय नहीं करिएगा क्योंकि मैं ट्राई कर रहा हूँ, मुझे जल्द ही unlimited tow truck का मॉड मिल जाएगा तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगा, आप लोग उसको यूज़ कर लीजिएगा, आप लोग उसको बाय नहीं करिएगा। वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।